हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel daily taste of life में। आज हम बनाने जा रहे हैं पुलियोगरे। ये साउथ इंडियन डिश है, लेकिन आजकल इसको नॉर्थ इंडिया में भी पसंद किया जाने लगा है, जिसके लिए हमने दो कटोरी चावल लिए हैं और इनको अच्छे से वॉश करके राइस कुकर में चढ़ा देंगे। आप इनको पतीले में भी बना सकते हैं, लेकिन हमारे पास ये राइस कुकर है और इसमें पानी की क्वांटिटी सेम रहती है। जैसे अपन नॉर्मल कुकर में बनाते हैं, जितना चावल लिया है उसे डबल पानी डाला जाएगा। जब तक हमारे चावल पक रहे हैं, तब तक हम इमली भिगो देते हैं। इमली को भी अच्छे से वॉश करके इतना पानी डालेंगे जितने ये अच्छे से डूब जाए। इमली में पानी डाल के हम 10 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। 10 मिनट में ये अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगी और तब तक हमारे चावल भी कुक हो जाएँगे अच्छे से। अगर आप पतीले में बना रहे हैं तो बीच बीच में चावलों को चेक करते रहें। और राइस कुकर में बनाने से यही फ़ायदा है कि दो सीटी में पता चल जाएगा कि आपके कुकर के चावल बन के तैयार हो चुके हैं। देखिए हमारे चावल पक के तैयार हो चुके हैं और इधर हमारी इमली भी भीग चुकी है। इसको हम छलनी में डालकर चम्मच की सहायता से मैश करते हुए पूरा पल्प बाहर निकाल लेंगे। आप लोग मेरी ये रेसिपी कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर नॉर्थ इंडिया वाले देख रहे हैं तो उनको ये डिश डेफिनेटली पसंद आएगी। साउथ में तो घर घर में बनाई जाती ही होगी और इसलिए नॉर्थ वालों के लिए एक नई डिश है। कृपया करके इसको पूरा ज़रूर देखिए। अब हम पुलियोगरे की मेन प्रोसेस करेंगे, जिसके लिए एक कढ़ाई में ऑयल चढ़ा दिया है। ऑयल गर्म होने के बाद हमने देखिए जो इसका मसाला है, उसमें हमने क्या क्या लिया है। इसके लिए मैंने थोड़ी मूंगफली ली है कटोरी में और चना दाल लिया है। चना दाल के साथ हमने इसके साथ थोड़ा उड़द की दाल ली है और दो रेड चिली ली है, थोड़े से तेज़ पत्ता और थोड़ी लौंग ली है और इसके साथ ही ग्रीन चिली ली है कट करके, जिसके लिए दो ग्रीन चिली को बारीक कट कर लिया है और दो को लंबा लंबा रखा है। आप अपनी पसंद के हिसाब से ग्रीन चिली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए पुलियोगरे बना रहे हैं तो कृपया इसमें हरी मिर्ची कम कर सकते हैं। देखिए हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें तड़का तैयार करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले चना दाल, फिर उड़द की दाल और उसके बाद मैंने ग्रीन चिल्ली डाल दी है। लौंग, तेज़पत्ता, सारी चीज़ें डाल के इसमें थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी राई डाल देंगे। अब इन चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और तेल में अच्छे से तड़कने देंगे।
जैसे ही हमारा ये तड़का बन के तैयार हो चुका है, अब हम इसमें अपनी मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को हम तब तक रोस्ट करते रहेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें अपनी ग्रीन चिल्ली ऐड कर देंगे। ग्रीन चिल्ली को भी हम दो मिनट के लिए पकाएँगे। जब ग्रीन चिल्ली पक के तैयार हो चुकी है, ये हमारा मसाला बन के तैयार हो चुका है। इसमें से हम थोड़ा सा मूंगफली और थोड़ा सा मसाला अलग निकाल लेंगे। वो हम पुलियोगरे के ऊपर डालेंगे गार्निशिंग के लिए। इस मसाले को आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। जब कभी आपके पास रात के राइस बच जाएँ तो उनको आप सुबह इसी मसाले में ऐड करके एक बार फिर उनको गर्म करके खा सकते हैं। आपका पुलियोगरे मिनटों में तैयार हो जाएगा। अब मसाला तैयार हो चुका है। अब इसका मेन इंग्रेडिएंट पुलियोगरे पाउडर डालेंगे। ये मार्केट से लिया हुआ है। हम इसको घर पे भी बना सकते हैं। एक दिन मैं आपको इसको घर पे बनाने की रेसिपी भी बना बताऊंगी। अब हम इस पुलियोगरे पाउडर को इस अपने भुने हुए मसालों में ऐड कर देंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से ये पाउडर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये हम लोगों को थोड़ा सा ज़्यादा पसंद है, इसलिए हम इसको थोड़ा ज़्यादा डाल रहे हैं। इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और ये ऑयल हमें अच्छे से भून के तैयार हो जाएगा। अब हमने जो इमली का पल्प निकाल के रखा था वो डाल देंगे और इसको भी हम एक बार लगातार चलाते हुए पकाएंगे और इन मसालों को अच्छे से पकने देंगे दो मिनट के लिए। अच्छे से पक के तैयार हो गया है। एक बार हम इसको ढक के पकाएंगे ताकि हमारा जल्दी से बन के तैयार हो जाए। इसको हम कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। ये देखिए हमारा पुलियोगरे मसाला बनके तैयार हो चुका है। साउथ में कुछ लोग इसको इमली वाले चावल भी बोलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी से ये मसाला कितना सुंदर लग रहा है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आ रही है तो कृपया लाइक करें। आपके लाइक और कमेंट करने से मुझे सच में बहुत खुशी मिलती है। मैं बहुत ही मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ और कृपया आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपीज कैसी लग रही हैं। अब हमारा अगला स्टेप करते हैं, जिसके लिए हम चावलों में नमक ऐड करते हैं। आप ये नमक चावल चढ़ाते समय भी डाल सकते हैं या अगर उस टाइम भूल गए हैं तो इस तरीके से बाद में भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इस नमक को हम चावलों में अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम ये मसाला इसमें डाल देंगे। अगर आपका पतीला बड़ा है तो आप इन चावलों को पतीले में भी मिला सकते हैं, जिस तरीके से मैं आपको मिला के दिखा रही हूँ। थोड़े से चावल मैं इसमें डाल के दिखा रही हूँ आपको।
ये पुलियोगरे का मसाला मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। देखिए पूरा ऑयल है वो इमली से अलग रिलीज़ हो चुका है। इसका मतलब आपका पुलियोगरे मसाला अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें अपने चावल ऐड कर देंगे और ये हमारा फाइनल स्टेप है। इसके तुरंत बाद हमारा पुलियोगरे बिल्कुल खाने के लिए रेडी हो जाएगा। अगर आपका ये पतीला बड़ा है जिसमें आपने इमली वगैरह का मसाला बनाया है तो आप इसी में डाल दीजिए। लेकिन देखिए ये मेरा वाला कढ़ाई थोड़ा सा छोटा लग रहा है, इसलिए हम इसमें ना मिक्स करके इसी राइस कुकर में इस सारे मसाले को मिला लेंगे और ये हमारा पुलियोगरे बन के तैयार हो चुका है। अब हम इन चावलों को प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद जो हमने मूंगफली अलग रखी थी वो भी हम इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डाल देंगे। आप सबका यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों को ये रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग भी घर पे एक बार ये मसाला और ये पुलियोगरे ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद।